नमस्कार मित्रों, मैं भरत राणेजा अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे 2021 के सबसे श्रेष्ठ मुहूर्त के बारे में। इस वर्ष सबसे श्रेष्ठ मुहूर्त कौन से होंगे इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और श्रेष्ठ मुहूर्त की खासियत क्या होती है, इसकी विशेषता क्या होती है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। मित्रों, मुहूर्त तो एक वर्ष में बहुत से होते हैं, पर इन मुहूर्त में यानी जो श्रेष्ठ पांच मुहूर्त हैं, इसके लिए आपको किसी भी पंचांग की आवश्यकता नहीं लेनी पड़ती है। आपको किसी भी ज्योतिषी से पूछने की आवश्यकता नहीं रहेगी। इन पांच दिनों में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, जैसे कि मुंडन संस्कार है, गृह प्रवेश है, गर्भाधान संस्कार है इत्यादि, सगाई का मुहूर्त है, विवाह का मुहूर्त है। आप कोई भी मुहूर्त के लिए इन दिनों में से किसी भी दिन को चुन सकते हैं। अगर आपको भवन निर्माण करवाना है, नींव का मुहूर्त करना है, गृह प्रवेश करना है इत्यादि मुहूर्त, इन इन मुहूर्त में से आप किसी भी दिन का चयन कर सकते हैं। जैसे कि आपको अपने भवन का निर्माण प्रारंभ करना है तो आप दो चार महीने में कोई भी शुभ दिन की तलाश में होंगे, यानी कोई भी शुभ दिन मिल जाए उस दिन आप शुभ कार्य करने की सोच रहे होंगे। तो इन दिनों में आप अगर अपना कार्य प्रारंभ करते हैं तो आपको अवश्य सफलता मिलती है। और ये दिन जो है खास करके विशेष दिन होते हैं। इन दिनों में आप कार्य की शुरुआत करते हैं तो आपको सफलता अवश्य मिलती है। मित्रों, हर एक दिन जो है शुभ मुहूर्त नहीं होता है। जैसे कि अभी दिसंबर माह चल रहा है और दिसंबर माह में 15 तारीख से 14 जनवरी तक मलमास होता है। इस समय कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं होता है। इसके अलावा मित्रों बात करें कि इसके बाद में गुरु अस्त होगा, उसके बाद शुक्र अस्त होगा, तो इन दिनों में कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं होता है। तो मित्रों ऐसा कहें कि जैसे कि पक्षियों के लिए पतझड़ होती है, पर मित्रों पक्षी भी, परिंदे भी पतझड़ के शुक्र गुजार होते हैं, क्योंकि अगर सदा बाहर होती तो वो अपने घोंसलों के लिए परिंदे जो है वो तिनके कहाँ से लाते। तो मित्रों हर दिन शुभ मुहूर्त नहीं होता है। हर दिन अगर शुभ मुहूर्त होता तो मुहूर्त का अर्थ ही क्या रहता। तो मित्रों एक वर्ष में पांच दिन जो है वो बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है, और ये दिन कौन-कौन से हैं इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो मित्रों बात करें पहले मुहूर्त के बारे में, तो माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी मंगलवार का दिन है। ये मुहूर्त जो है वो 16 फरवरी को होगा। इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। और ये माघ मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी जो है वो बसंत पंचमी कहलाती है। बसंत पंचमी यानी पतझड़ के बाद सदा बाहर आती है। बसंत पंचमी के दिन को कौन नहीं जानता है। इस दिन देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है, ईश्वरीय कृपा बनी रहती है। तो बसंत पंचमी का दिन जो है वो अबूझ सावा कहलाता है, बहुत ही शुभ मुहूर्त कहलाता है।
तो मित्रों, ये दिन जो है वो बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त होता है। इसके बाद हम बात करें तो वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि, वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि जिसे हम अक्षय तृतीया के नाम से जानते हैं। अक्षय तृतीया का बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त होता है और इसकी, इसका विशेष महत्व होता है। इस दिन आप कोई भी चीज़ खरीदते हैं या कोई भी पूंजी आप जमा करते हैं, निवेश करते हैं तो वो अक्षय होती है, यानी उसकी वृद्धि तिगुनी चौगुनी होती जाती है। तो अक्षय तृतीया का बहुत ही महत्व होता है। ये वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि शुक्रवार को 14 मई 2021 के दिन आ रही है। 14 मई 2021 का दिन ये बहुत ही शुभ मुहूर्त है। इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं बिना किसी ज्योतिषी की सलाह लिए। इसके बाद जो तीसरा मुहूर्त है वह आषाढ़ शुक्ल पक्ष की नवमी, आषाढ़ शुक्ल पक्ष की नवमी जिसे सुनम कहा जाता है, रविवार का दिन है और ये 28 जुलाई को, ये दिन जो है शुभ मुहूर्त जो है 28 जुलाई को होगा। तो मित्रों, ये भी बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है। आप किसी भी ज्योतिषी से सलाह लिए बगैर इस दिन आप कोई भी खरीदी कर सकते हैं, कैसा भी शुभ कार्य है आप इस दिन कर सकते हैं। आंख बंद करके इन मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। इसके बाद हम चौथे नंबर पे जो मुहूर्त है उसके बारे में बात करें तो कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि जो बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त होता है, रविवार के दिन ये मुहूर्त होगा 14 नवंबर 2021 को। यह भी बहुत श्रेष्ठ मुहूर्त है, चाहे विवाह के लिए कहें, सगाई के लिए कहें, नींव के मुहूर्त के लिए कहें, गृह प्रवेश के लिए कहें, किसी भी शुभ कार्य के लिए ये शुभ दिन बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और ये दिन जो है वो देव प्रबोधनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। और इस दिन जो है कोई भी शुभ कार्य हम आंख बंद करके कर सकते हैं। तो ये बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है मित्रों, इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं तो अवश्य करें। इसके बाद हम बात करें कार्तिक शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि जो कि शुक्रवार के दिन है और 19 नवंबर 2021 को है। तो ये मुहूर्त भी बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है विवाह के लिए, सगाई के लिए, गृह प्रवेश के लिए, नींव के लिए, सभी कार्यों के लिए ये पांचों मुहूर्त जो है वो बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है। इन मुहूर्त में आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। तो मित्रों, मेरी ओर से आपको ये विशेष जानकारी मैंने आपको दी है। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अवश्य पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने उन मित्रों को ये वीडियो अवश्य शेयर करना जिन्हें मुहूर्त की जानकारी चाहिए। तो मित्रों, फिर मिलूंगा नई जानकारी लेकर। धन्यवाद।